फिल्म की स्टार्टिंग नॉर्मल पेज से शुरू होती है, जैसे मैक्सिमम फिल्मों की स्टार्टिंग होती है, हमें लगेगा ये फिल्म भी नॉर्मल है, लेकिन धीरे धीरे जब ये फिल्म एक पलटवार करती है, धीरे धीरे जो करवट लेती है, ट्विस्ट पे ट्विस्ट देती है और बिना सोचे समझे हम कैसे देखने लगते हैं इस फिल्म को, ये हम खुद नहीं जानते। मतलब ये कैरेक्टर इतना ज़्यादा डेवलप हो जाता है पूरे सीन्स में और हमें देखने में इतना मज़ा आता है कि मैं आपको बयां नहीं कर सकता कितना ट्विस्ट पे ट्विस्ट है। और जो परफॉर्मेंस दी गई है एक्टर्स के द्वारा इस फिल्म में वो बहुत ही अमेजिंग है। और जिस तरह से सिनेमेटिक शॉट्स हैं, जिस तरह से डायरेक्शन है और जिस तरह से बैकग्राउंड म्यूज़िक है, हर सीन्स में मज़ा आ जाता है आपको। मतलब ये अनप्रेडिक्टेबल फिल्म होने वाली है, अनथॉटफुल फिल्म होने वाली है। मतलब इमेजिन आप कर ही नहीं सकते ये फिल्म कहाँ से कैसे करवट बदलेगी, बीच में कैसे ट्विस्ट लिया इस फिल्म ने और क्लाइमैक्स कैसे इस फिल्म ने अपने आप को एकदम एकदम छाप छोड़ दिया इस फिल्म ने। मैं तो नॉर्मल ऐसे ही इस फिल्म को देख रहा था, Disney plus Hotstar पे आपको इस पर मिल जाएगा हिंदी इसका वर्जन। मैं ऐसे स्क्रॉल कर रहा था, मुझे देखा देखने में आया तो मैंने देख लिया। अब ये फिल्म लगा अपने आप को एकदम तेज़ बताने, तो मैंने भी देखा यार क्या ज़बरदस्त फिल्म है। जो सिनेमेटिक शॉट्स दिए गए हैं इस फिल्म में और जो इसका जो मैं कह सकता हूँ जो म्यूज़िक है, जो एक्टर्स की परफॉर्मेंस है और जिस तरह से स्टोरी को घुमाया गया है, आप ऐसे सोच ही नहीं सकते कि कोई ये स्टोरी ऐसी होगी। ये फिल्म तो डोमेस्टिक वायलेंस पे है, लेकिन इस फिल्म ने जैसे करवट बदला है अनइमेजिनरी है बॉस। आपको ये फिल्म ज़रूर देखनी चाहिए और मैं कहूँगा ये फिल्म आपको मज़े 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 देगी और एक ब्यूटीफुल सीख भी देगी जो आपको समझनी चाहिए और इंडिया के हर मर्द को ये फिल्म देखनी चाहिए और अपने आप से पूछना चाहिए क्या वो ऐसा बनना चाहेंगे या समाज को बदलना चाहेंगे। Disney plus Hotstar पे आपको ये फिल्म देखने को मिल जाएगी और ये फिल्म हिंदी में भी अवेलेबल है। ऐसी ही Movie और webseries का रिव्यू देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लाते रहता हूँ और ये फिल्म ज़रूर देख लेना, बहुत ही मज़ेदार फिल्म होने वाली है।